हेलो फ्रेंड्स, आज का अपना टॉपिक है website बेसिक्स। हर एक होटल की website होती है, बट हर एक website कन्वर्जन नहीं देती। कन्वर्जन, कन्वर्जन मतलब लीड्स। होटल की website अगर आपको लीड्स नहीं दे सकती तो उस website स्ट्रक्चर का कोई मतलब नहीं है। तो आज हम देखेंगे कि क्या होने चाहिए हमारे website में पॉइंट्स जो हमें कन्वर्जन देते हैं। और अगर आपकी website बनी हुई है तो ये सारे जो पॉइंट्स है वो आप आपकी website में चेक कीजिए। अगर आप नई website बनाना चाहते हैं तो इन सारे पॉइंट्स का आप ख्याल कीजिए, उसके बाद ही आप website बनाइए। So let's start.
सो, मेरे पास ये एक दो सैंपल है website है जिनके बारे में आज मैं आपको बात करने वाला हूँ। और अपने website में ऐसी कौन सी चीज़ें चाहिए जिसकी वजह से लोग ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्ट करते हैं और आपके website पे आके अपना कॉन्टैक्ट फॉर्म, अपना ईमेल आईडी, ये ये सारी इंफॉर्मेशन आपको देते हैं। सो, आपकी website एक आपका रिप्रेजेंटेशन होता है किसी भी कस्टमर के सामने, उसका फर्स्ट इम्प्रेशन होता है, उसको बहुत ही इम्पोर्टेंट हमने देनी चाहिए। उस हिसाब से आज मैंने कुछ पॉइंट्स निकाले हैं कि हमारी website कैसी होनी चाहिए। अगर आपके पास कुछ अपना खुद का डोमेन नेम है तो आप उस डोमेन नेम या आपके website पे ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ भी अभी तक आपने डोमेन नेम नहीं लिया तो आपको एक नया डोमेन नेम परचेस करना पड़ेगा। डोमेन नेम मतलब आपका बिजनेस का एक नाम होता है, जैसे इसका नाम है जना होटल डॉट कॉम। हर एक डोमेन नेम यूनिक होता है, उसमें आप dot com, dot in, dot O R G ये सारे चीज़ें चूज़ कर सकते हैं। सो, अगर आपने अभी तक website का डोमेन परचेस नहीं किया तो आप इस website पे जा सकते हैं। इसका नाम है गो डैडी डॉट कॉम। यहाँ पे जाके आप आपका website और आपके होटल का एक डोमेन नेम परचेस कर सकते हैं। अगर आप आपने अभी तक परचेस नहीं किया तो मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ। अगर आपके डोमेन नेम में जो भी आपका बिजनेस का नाम होगा, जैसे एक्स वाई जेड, जो भी आपका बिजनेस का नेम होगा, उसमें अगर आप आपके लोकेशन का वर्ड ऐड कर देते हैं तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है एसईओ के लिए। एसईओ क्या है? एसईओ एक सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक है जिससे आप आपके website को रैंक कर सकते हो। हम आगे के कुछ सेक्शंस में ये चीज़ भी सीखेंगे। सो अभी फिलहाल के लिए आपको सिर्फ एक डोमेन बाय करना है गोडैडी डॉट कॉम से, और अगर आपने बाय कर लिया है तो आप एक डेवलपर से या फिर किसी एजेंसी से आपकी website बना बना के ले सकते हैं। अगर आपको कम प्राइस में website बनानी है तो आप इस website का यूज कर सकते हैं। इसका नाम है अपवर्क। यहाँ पे आप जाके कोई भी डेवलपर पिक कर सकते हैं, डेवलपर जो website आपकी बना सकता है। तो इसमें बहुत सारी टेक्नोलॉजी होती है, वर्डप्रेस, लारावेल एंड ऑल। आप अगर आपको प्राइस कंसर्न है तो आप वर्डप्रेस में भी अपना website का website बना सकते हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हमारे website से। सो, देखते हैं कि कौन से पॉइंट्स हमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अगर हमारी website पे आ, हर एक website को अच्छी तरह से रिप्रेजेंट करना होगा तो। फर्स्ट फर्स्ट मेरा पॉइंट है कि क्लीन एंड नीट डिज़ाइन, जो आपका डिज़ाइन है website का वो बहुत ही क्लीन चाहिए। ओके, सो जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो, ये जो website का डिज़ाइन है ये बहुत ही क्लीन है। इसमें हर एक चीज़ ऐसे अलग-अलग से दिख के आ रही है। जैसे कि ये टाइटल बार हो गया उनका, ये टाइटल बार हो गया, और ये बुकिंग इंजन हो गया, नहीं, और बाकी उनकी सारी चीज़ें जैसे कि कंटेंट हो गया, इमेजेस हो गए, कॉल टू एक्शन बटन हो गया। ये कॉल टू एक्शन बटन ये क्या है ये मैं आगे के कुछ लेक्चर्स में आपको बताऊंगा। तो ये सारी चीज़ें आपका जो डिज़ाइन है website का वो सिंपल एंड नीट होना चाहिए, जिसमें बहुत ज़्यादा कॉल टू एक्शंस नहीं होने चाहिए, जिसकी वजह से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और उनको पता नहीं चलता कि कहाँ पे जाना है, क्या क्लिक करना है और क्या देखना है। सो, आपके website का डिज़ाइन क्लीन होना, क्लीन एंड नीट होना चाहिए। मेरा सेकंड पॉइंट ये है कि हमारे website पे, हमारे website पे जो कॉन्टैक्ट नंबर है और व्हाट्सअप नंबर है वो क्लिकेबल होने चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ क्लिकेबल नंबर। तो ये जो दिख रहे हैं आपको, ये कॉन्टैक्ट नंबर और ये व्हाट्सअप नंबर, ये क्लिकेबल है। क्लिकेबल का मतलब ये है कि जब भी कोई आपके website को मोबाइल से ऑपरेट करता है तो अगर वो मोबाइल पे इस कॉल पे क्लिक करते हैं तो वो डायरेक्टली अपने मोबाइल सेक्शन में जाके आपको कॉल लगा सकते हैं। अगर व्हाट्सएप पे क्लिक करते हैं तो वो डायरेक्टली आपको व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट होके आपको क्यूरीज पूछ सकते हैं। तो ये हो गया कॉल टू एक्शन, जैसे कि कॉल और व्हाट्सएप, और ये क्लिकेबल चाहिए। सिर्फ website पे आपने मेंशन किया है वैसा नहीं चलेगा, वो क्लिकेबल चाहिए। ओके, सो मेरा नेक्स्ट पॉइंट है स्पेशल ऑफर्स एंड कैंपेन। यहाँ पे आप देख सकते हो कि उन्होंने ऑफर सेक्शन हाईलाइट किया है। अब ऑफर सेक्शन हाईलाइट करने का मतलब ये है कि जो भी उनके पास ऑफर्स चल रही है वो अपने क्लाइंट्स को हाईलाइट करके दिखाना होता है। तो देखिए कि जैसे कि आप देख सकते हैं कि इनके ऑफर्स में इन्होंने एक पैकेज बनाया है। उस पैकेज में उन्होंने लिखा है कि इस पैकेज का पैकेज का टाइटल लिखा है, पैकेज का डिस्क्रिप्शन लिखा है, पैकेज का प्राइस लिखा है। तो ये ऐसे मल्टीपल पैकेजेस बनाए हैं। आप भी आपके website के लिए ऐसे कुछ पैकेजेस अगर बना रहे हैं, कुछ ऑफर्स दे रहे हैं, तो आपको वो चीज़ हाईलाइट करनी चाहिए आपके website के डोमेन में। तो ये हो गई ऑफर्स की बात बारी।
मेरा नेक्स्ट पॉइंट ये है कि सोशल मीडिया आइकॉन्स, यहाँ पे आपको दिख रहा है सोशल मीडिया आइकॉन्स, और आज की वक्त में सोशल मीडिया आइकॉन्स बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके website को बिजनेस लाने के लिए। अगर आपके पास सोशल मीडिया आइकॉन्स है, अगर आप Facebook पे, इंस्टा पे, ट्विटर पे, ये यूट्यूब पे और लिंक्डइन के पेजेस आपके पास है, तो उनको आपको आपके website से लिंक करना होगा। इससे फ़ायदा ये होता है कि लोग आपका, आपके बारे में, आपके होटल के बारे में, आपके सर्विस के बारे में ज़्यादा जान सकते हैं। इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन हम आगे देखेंगे ही देखेंगे। सो ये मेरा फोर्थ पॉइंट है। मेरा अगला पॉइंट है honest and honest, clear and detail information about hotel rooms and types. Okay, अगर यहाँ पे मैं देखता हूँ वन बेडरूम अपार्टमेंट, जैसे कि इन्होंने बताया है वन बेडरूम अपार्टमेंट के बारे में, इन्होंने उनका फोटोज दिए हैं और वन बेडरूम अपार्टमेंट के बारे में इन्होंने अपनी इंफॉर्मेशन लिखी है। और जो भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे लिखते हो, जो भी सर्विस आप प्रोवाइड करते हो, उसमें जो भी चीज़ें आपने प्रोवाइड की है वो क्लियरली मेंशन होनी चाहिए। और जो चीज़ें आप नहीं प्रोवाइड करते उनको मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। इससे ट्रस्ट बढ़ता है। जैसे कि इन्होंने ये सारी चीज़ें मेंशन की है, फोटो गैलरी दी है, तो ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती है अगर आपको कन्वर्जन ज़्यादा चाहिए तो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें क्लियरली मेंशन होनी चाहिए और कम वर्ड्स में सारी चीज़ें मेंशन करोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके डोमेन के लिए। ओके, सो मेरा नेक्स्ट पॉइंट है होनेस्ट एंड वेरीफाइड टेस्टिमोनियल। अगर हम इनके होम पेज पे जाते हैं तो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा, ओके या ओके, सो ये हो गया, थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ, ये हो गया रिव्यूज, होनेस्ट टेस्टिमोनियल। टेस्टिमोनियल बहुत मैटर करते हैं और अगर वो होनेस्ट रहेंगे तो बहुत अच्छा है अपने लिए, आपके website के लिए। सो, जैसे कि इन्होंने ट्रिप एडवाइज़र के टेस्टिमोनियल डाले हैं यहाँ पे, तो आपके भी कुछ क्लाइंट्स के टेस्टिमोनियल होंगे तो आप भी उस वो टेस्टिमोनियल आपके website में यूज कर सकते हैं। और जो भी टेस्टिमोनियल्स होंगे वो यूनिक होने चाहिए और होनेस्ट होने चाहिए। ऐसा लोगों को एक वो अच्छे तरह से रिप्रेजेंट करने के लिए आपको आपको क्लाइंट को बताना चाहिए कि आप जो भी टेस्टिमोनियल दोगे, जैसा भी आपका रिव्यू रहेगा वो हम अपने website पर डालेंगे, तो वो आप आपके क्लाइंट से ले सकते हो।
मेरा अगला पॉइंट है कि how to arrive at hotel. Okay, so इस website में वो पॉइंट नहीं मेंशन किया गया, बट हाँ, तो वो एक चीज़ होती है, वो एक पॉइंट होता है जिसमें आप आपके क्लाइंट्स को बताते हो कि आपके, आपके लोकेशन पे आना कैसे है। मतलब बाय बस, बाय अगर कोई क्लाइंट बाय कार आ रहा है तो उसको कहाँ कहाँ से कौन सा कौन सा व्हीकल्स मिलेंगे या फिर क्या क्या लगेगा, कौन से डायरेक्शन से वो आपके website तक या फिर आपके hotel तक पहुँच सकता है। तो ये सारी चीज़ों की इंफॉर्मेशन आपको आपके website पे देनी है। इसके लिए आपको एक अलग से कॉलम करना पड़ता है, इस website में शायद वो नहीं है, बट हाँ वो बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि अगर कोई आपके website को या फिर आपके बिजनेस को, आपके होटल को विजिट करना चाहता है तो उसको एक क्लियर डायरेक्शन देना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, सो मेरा नेक्स्ट पॉइंट है इंफॉर्मेशन ऑफ सर्विसेज। जैसे कि हमने देखा कि जो भी सर्विस की इंफॉर्मेशन है उन्होंने क्लियरली मेंशन की है। ओके, सो मेरा नेक्स्ट पॉइंट ये है कि information of services around the hotel. जैसे कि आप जिस जगह पे रहते हो या फिर आपका होटल जहाँ पे है उसके आसपास कौन से डेस्टिनेशन है, उसके आसपास कौन से ऐसे लोकेशन है जहाँ पे लोग विजिट कर सकते हैं। जैसे कि इन्होंने डेस्टिनेशन में विजिट किया है कि ये दुबई के आसपास ब्लू वाटर जेबीआर है, बुर्ज खलीफा है और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने मेंशन की है। तो ये सारी चीज़ों की इंफॉर्मेशन आपको आपके website के अंदर डालनी चाहिए, जिस इससे ये ट्रस्ट बढ़ता है कि आपके होटल के नज़दीक ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो लोग देख सकते हैं। मेरा अगला पॉइंट है responsive design. Responsive design एक टेक्निकल टर्म है, उसको मैं सिंपल करके बताता हूँ। आप कोई website, अगर आप website डेस्कटॉप पे देखते हैं तो उसको आपको ऐसा देखना पड़ता है, बट वही website अगर आप मोबाइल में देखते हो तो वो आपको ऐसी दिखती है। और ये हो गई रिस्पॉन्सिव website. जब हमारी website अगर रिस्पॉन्सिव है तो वो मोबाइल में ऐसी दिखे, दिखती है। आज स्मार्टफोन का यूज़ बहुत ही बढ़ गया है, उस वजह से अगर आप आपकी website मोबाइल ऑप्टिमाइज करते हो तो आपको कन्वर्जन के चांसेस ज़्यादा है। यहाँ पे अगर आप देख सकते हो जो भी चीज़ें उन्होंने मोबाइल में मोबाइल में दिखानी है वो ऑप्टिमाइज करके दिखाई है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है हमारे website को रैंक करने में भी और लोगों का कन्वर्जन बढ़ाने में भी। ओके, इसके बारे में डिटेल हम आगे अगले कुछ सेक्शंस में पढ़ेंगे। ओके, सो मेरा नेक्स्ट पॉइंट ये है कि हाई क्वालिटी इमेजेस। जैसे आप इस website के गैलरी सेक्शन में जाते हो तो उस गैलरी सेक्शन में आपको इमेजेस देखने को मिलेगी। तो ये सारी इमेजेस है, ये नॉर्मल मोबाइल के कैमरे से नहीं खींची गई, ये एक हाई क्वालिटी डीएसएलआर कैमरे से खींची गई है, जिसका पर्पज ये है कि लोगों को जो भी सर्विस मिलने वाली है उसके बारे में पता होना चाहिए और उसके बारे में उनको क्लियर इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए। इसीलिए आपका जो भी hotel होगा या फिर जैसे भी आपकी रूम सर्विस होंगी, सिंगल रूम होगी, डबल रूम होगी, और कुछ आप एक्स्ट्रा सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होगे जैसे कि विलाज एंड ऑल, तो आप उस विलाज के एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर से फोटोज खिंचवा के अपने website पे डाल सकते हो। और हाँ, ये website के फोटोज कॉम्प्रेस करके डालने होते, ये एक, ये भी एक टेक्निकल टर्म है, ये भी मैं हमारे अगले एसईओ के लेक्चर्स में डिटेल बताऊंगा। इसके बाद मेरा अगला पॉइंट है ब्लॉग एंड अनाउंसमेंट। ओके, तो ये ब्लॉग अनाउंसमेंट सेक्शन इस website में नहीं है, बट ये website में आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी एक वैसी ही एक ऑप्टिमाइज website है। इसमें ब्लॉग एंड अनाउंसमेंट का एक सेक्शन होता है। ब्लॉग एंड अनाउंसमेंट सेक्शन आपको एक ऐसी सर्विस देता है कि जहाँ पे आप आपके hotel में जो भी चीज़ें हो रही है उसके बारे में डिस्क्राइब कर सकते हो। आप उसके कंटेंट, उसका एक कंटेंट लिख के, इस उसका एक ब्लॉग लिख के आपके website पे डाल सकते हो। नो मैटर कि वो ब्लॉग कौन से लैंग्वेज में होगा, जो भी आपका क्लाइंट बेस है, जैसे कि समझो आप हिंदी में ब्लॉग लिख रहे हो या फिर आप इंग्लिश में ब्लॉग लिख रहे हो या फिर आप आपकी रीजनल लैंग्वेज में ब्लॉग लिख रहे हो, that doesn't matter, but blog section होना चाहिए। उससे लोगों को पता चलता है कि यहाँ पे कौन, मतलब क्या-क्या चीज़ें हुई है या हो रही है। और उसके बाद में अनाउंसमेंट सेक्शन में भी वो चीज़ें होती है कि अगर आपके पास कुछ अच्छा इवेंट हो रहा है या फिर कोई, आ, कोई, कोई, कोई भी बड़ा इवेंट या फिर कोई सेलिब्रिटी आ रहा है, तो उसके बारे में आप उनको ब्लॉग और अनाउंसमेंट सेक्शन के थ्रू बता सकते हैं। उसका बाद मेरा नेक्स्ट पॉइंट है basic search engine optimization. Basic search engine optimization चीज़ें मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा एसईओ सेक्शन में, but basic search engine optimization ये होता है कि आपके website को एक अच्छा सा टाइटल चाहिए, जिस टाइटल में आपके कीवर्ड्स रहेंगे। टाइटल क्या होता है, कीवर्ड्स क्या होते हैं, और बहुत सारे टेक्निकल चीज़ें हैं, तो ये मैं हम एसईओ के सेक्शन में डिटेल में सीखेंगे। तो ये पॉइंट मैं अभी के लिए तो छोड़ देता हूँ। मेरा अगला पॉइंट है clickable map. Clickable, clickable map क्या होता है कि जैसे कि ये देखो, ये मैप है गूगल का मैप, ये क्लिकेबल है। यहाँ पे आप आपको सैटेलाइट वर्जन भी देख सकते हैं और मैप वर्जन भी देख सकते हैं। ऐसा ही क्लिकेबल मैप आपके website के लिए आपको दिखाना है और ये मैप दिखाना बहुत ही आसान होता है। अगर आपके पास कोई डेवलपर होगा तो वो ज़रूर मैप दिखा देगा, बट नहीं होगा तो आप उनको बताइए कि मुझे भी क्लिकेबल मैप चाहिए, जिससे कि लोग आपका एग्जैक्ट लोकेशन देखने देख सकते हैं। ओके, सो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है ईमेल एंड एड्रेस। आपका जो एड्रेस है, एग्जैक्ट एड्रेस वो और ईमेल आईडी वो कॉन्टैक्ट अस पेज पे और होम होम पेज पे मेंशन होना चाहिए। होम पेज मतलब जब कोई भी आता है आपके website पे तो फर्स्ट वो जो पेज देखता है उसे होम पेज बोलते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने क्लिकेबल क्लिकेबल एड्रेस दिया है और क्लिकेबल ईमेल आईडी दिया है। ये भी चीज़ बहुत मैटर करती है कि अगर आप क्लिकेबल एड्रेस देते हो तो ये डायरेक्टली गूगल, उनके मोबाइल के गूगल सर्च मैप में जाके ओपन होगा और वो आपको डायरेक्टली डिस्टेंस बता देगा कि यहाँ से कितना फार अवे है, कितना दूर है। और ये भी, और ये अगर आप ईमेल आईडी डालते हो आपका, तो वो ईमेल आईडी उनके ईमेल ईमेल लिस्ट में जाके डायरेक्टली ओपन होगा और उनको अगर कुछ क्वेश्चंस पूछने होंगे तो वो अपने मोबाइल से पूछ सकते हैं। मेरा नेक्स्ट पॉइंट है एडेप्टेबिलिटी। अब देखो कि ये website एडेप्टेबिलिटी लैंग्वेज के हिसाब से एडेप्टेबल है या नहीं, इसके लिए मैं लैंग्वेज पे क्लिक कर रहा हूँ। अगर आप लैंग्वेज पे जाके देखते हैं तो यहाँ पे मल्टीपल लैंग्वेज है, शायद अपने, शायद ही अपने को पता चलेगी ये लैंग्वेजेस, बट इस लैंग्वेजेस में उन्होंने आपकी website डेवलप की है, आप देख सकते हैं। ये इनके रीजनल और लोकल लैंग्वेज है। अगर आप इंडिया में रहते हो तो शायद आपको आपका कस्टमर बेस मतलब समझ के आपको आपके लैंग्वेज में वो website कन्वर्ट होनी चाहिए, तो उस हिसाब से आपकी website एडेप्टेबल चाहिए। अगर आपका कोई रीजनल लैंग्वेज है जैसे कि गुजराती, मराठी और कन्नड़ और, और बाकी पंजाबी, तो सर आप उस लैंग्वेज में भी आपका website बना सकते हो। और वो website एक ही रहता है, डिज़ाइन भी एक ही रहता है, सिर्फ लैंग्वेज चेंज होती है। ओके, सो मेरा नेक्स्ट पॉइंट ये है integration of site watching tool. अब आपका साइट वॉचिंग टूल बहुत सा, सारे होते हैं, जैसे कि, कि फ्री टूल्स बता देता हूँ, गूगल एनालिटिक्स, Facebook एडवर्ट और फेसबुक एनालिटिक्स। ये उस चीज़ पे वर्क करते हैं कि आपके website पे कैसे ट्रैफिक आ रहा है, कौन लोग आपके website पे आ रहे हैं, कौन जा रहे हैं, कौन कौन से पेज पे रुक रहे हैं, कौन कौन से पेज पे क्या चीज़ें कर रहे हैं। तो इस सार, इस सारी चीज़ों का ट्रैक रखने के लिए आपको कुछ टूल्स अप, अपडेट करने होते हैं आपके website के अंदर। कुछ फ्री टूल्स है, कुछ पेड टूल्स भी है। तो ये सारी चीज़ें हम गूगल एनालिटिक्स के सेक्शन में डिटेल में देखेंगे। बट हाँ, ये भी एक चीज़ मैटर करती है कि आज हमें डेटा, जो हमारे website का डेटा है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है हमारे लिए कि हमें पता चलता है कि हमें किस सेक्शन से, कौन से लोकेशन से लोग विजिट कर रहे हैं, कौन से कंट्री से विजिट कर रहे हैं, उनका जेंडर क्या है, मेल है या फीमेल है, उनका एज ग्रुप क्या है, उनका इंटरेस्ट क्या है, वो कौन से डेट को विजिट किया उन्होंने, कौन से डे, डे, दिन में कौन से टाइम में उन्होंने विजिट किया, कितने देर वो अपने website पे रुके। तो ये सारी चीज़ें हमें एक पेड कैंपेन करने के लिए इम्पोर्टेंट होती है। इसके वो चीज़ें मेजर करने के लिए हमें integration of site watching tool अपने website में लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ आपके website में होना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, सो मेरा नेक्स्ट पॉइंट है साइट मैप। साइट मैप एक ऐसा मैप होता है जो हर एक website को, website के कितने पेजेस है, क्या कौन से पेजेस क्या मतलब क्या इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, वो चीज़ें बताता है। साइट मैप के बारे में भी हम बाद में बात करेंगे। हाँ, नेक्स्ट पॉइंट है मेरा ब्राउज़र कंपैटिबिलिटी। जो ब्राउज़र कंपैटिबिलिटी, हम मल्टीपल ब्राउज़र यूज़ करते हैं, जैसे कि मैं फायरफॉक्स यूज़ करता हूँ, क्रोम यूज़ करता हूँ, सफारी यूज़ करता हूँ। बहुत सारे लोग मल्टीपल मोबाइल से, मल्टीपल मोबाइल में मल्टीपल ब्राउज़र यूज़ करते हैं। तो हर एक ब्राउज़र के लिए आपकी website कंपेटेबल है कि नहीं, ये आपको चेक करना है। मेरा नेक्स्ट पॉइंट है फास्ट लोडिंग टाइम। ये भी पॉइंट हम एसईओ के इसमें देख लेंगे कि आपकी website का लोडिंग टाइम, जब भी कोई आपका website का डोमेन डालता है तो आपकी website जल्दी से जल्दी लोड होनी चाहिए, तो वो भी बहुत ही मैटर करता है। और, और सबसे बड़ी बात की आपका जो बुकिंग इंजन है, जो बुकिंग इंजन यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, ये बुकिंग इंजन अगर आपके होम पेज पे नहीं रहा तो कोई मतलब नहीं कि, मतलब अगर आपकी बेसिक website है, ये बुकिंग इंजन आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, बट अगर आपके पास ये चीज़ है तो आपको ये चीज़ होम पेज पे बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट करके दिखानी होती है, जैसे कि इन्होंने दिखाई है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई आज के इस सेक्शन में। इसके बा-, बाद हम आगे के सेक्शंस में इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे।